हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Pariksha Plan में। तो आज का वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आज की वीडियो में विज्ञान के टॉप 50 प्रश्न हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मानवों की कौन सी ग्रंथि दो से अधिक हार्मोन स्रावित करती है? पहला विकल्प है एड्रीनल, दूसरा विकल्प है पीयूष, तीसरा विकल्प है अग्न्याशय और चौथा विकल्प है थायराइड। तो प्रश्न में पूछा गया है कि कौन सी ग्रंथि दो से अधिक हार्मोन स्रावित करती है। दूसरा विकल्प सही है पीयूष ग्रंथि। अगला प्रश्न है, नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? पहला लिखा है सभी धातुएं ठोस होती हैं, दूसरा लिखा है सभी धातुएं कठोर होती हैं, तीसरा विकल्प लिखा है सभी अधातुएं गैस होती हैं और चौथा विकल्प लिखा है सभी अधातुएं अतन्य होती हैं। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, सभी अधातुएं अतन्य होती हैं। अगला प्रश्न है, किसी विशिष्ट क्षेत्र में विशिष्ट रूप से पाई जाने वाली स्पीसीज को कहा जाता है। पहला विकल्प है संकटापन्न स्पीसीज, दूसरा विकल्प है विलुप्त स्पीसीज, तीसरा विकल्प है विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज और चौथा विकल्प है प्रवासी स्पीसीज। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, विशेष क्षेत्रीय स्पीसीज। अगला प्रश्न है, अपने कमरे में फर्श पर रखे किसी विशाल बॉक्स को सरकाने के लिए रेशमा को निम्नलिखित बलों में से किससे अधिक बल लगाना चाहिए? पहला विकल्प है स्थैतिक घर्षण, दूसरा है गुरुत्वाकर्षण बल, तीसरा है अभिलंब बल और चौथा है पेशीय बल। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, स्थैतिक घर्षण बल। अगला प्रश्न है, नीचे दिया गया कौन सा समुच्चय ऐसे द्रवों को समाविष्ट करता है जो विद्युत के हीन चालक हैं? पहला विकल्प है टोंटी का जल, शैम्पू, शहद, दूसरा है लवण विलयन, नींबू का रस, सिरका, तीसरा विकल्प है शैम्पू, वनस्पति तेल, आसुत जल और चौथा है चीनी का विलयन, सिरका, नींबू का रस। तो इसमें विद्युत के हीन चालक यानी कि कुचालक पूछा गया है, ऐसा समुच्चय पूछा गया है जिसमें विद्युत के कुचालक हैं। तो इसमें तीसरा विकल्प सही होगा, शैम्पू, वनस्पति तेल, आसुत जल।
अगला प्रश्न है, लवण और जल के मिश्रण को पृथक करने की प्रक्रिया में निम्नलिखित में से कौन सहायक नहीं होगा? पहला विकल्प है निस्तारण, दूसरा है निस्यंदन, तीसरा है आसवन और चौथा है उबालना। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, निस्तारण। अगला प्रश्न है, बाई कोई ऐसा पौधा है जिसमें क्लोरोफिल हरित लवक नहीं होता, बाई क्या हो सकता है? पहला विकल्प है कसकुटा, जिसे अमरबेल कहते हैं, दूसरा है शैवाल, तीसरा है घटपर्णी, पिचर पादप और चौथा है मेपल वृक्ष। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, अमरबेल कसकुटा, इसे कसकुटा भी कहते हैं और अमरबेल भी कहते हैं, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, रेशम कीट के जीवन चक्र और रेशम फाइबर के उत्पादन के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है? पहला विकल्प है रेशम के कीट के लार्वा को कैटरपिलर कहते हैं, दूसरा है प्यूपा कोशित विकसित होकर कैटरपिलर बन जाता है, तीसरा है रेशम फाइबर कैटरपिलर द्वारा स्रावित प्रोटीन होते हैं और चौथा है रेशम कीट के कोक, कोकून से रेशम का धागा प्राप्त किया जाता है। तो इसमें जो गलत है वह बताना है, तो इसमें दूसरा विकल्प इसका उत्तर होगा प्यूपा विकसित होकर कैटरपिलर बन जाता है। अगला प्रश्न है, व्यायाम के पश्चात कभी-कभी हमारी पेशियों में क्रैम्प आते हैं, इसका कारण है, यानी खिंचाव उत्पन्न हो जाते हैं तो इसका कारण है। पहला विकल्प है ग्लूकोज का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित नहीं होना, दूसरा विकल्प है पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित होना, तीसरा है पाइरुवेट का अल्कोहल में परिवर्तित होना और चौथा है ग्लूकोज का पाइरुवेट में परिवर्तित परिवर्तित नहीं होना। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, पाइरुवेट का लैक्टिक अम्ल में परिवर्तित होना। अगला प्रश्न है, बाई कोई मानव निर्मित रेशा फाइबर है जिसे प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त किया जाता है, बाई क्या हो सकता है? पहला विकल्प है रेयॉन, दूसरा विकल्प है नायलॉन, तीसरा विकल्प है एक्रिलिक और चौथा विकल्प है जूट। तो बाई जो है वह रेयॉन है, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस प्रक्रिया में बैक्टीरिया जीवाणुओं का उपयोग नहीं होता? पहला विकल्प है दही बनने में, दूसरा है डबल रोटी पकने में, तीसरा है गन्ने के रस के किण्वन में और चौथा है नाइट्रोजन के स्थिरीकरण में। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, डबल रोटी पकने में। इसमें जीवाणुओं का उपयोग नहीं होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन अन्य से भिन्न है? पहला विकल्प है वनोन्मूलन, दूसरा है मरुस्थलीकरण, तीसरा है अपरदन और चौथा है संरक्षण। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, संरक्षण। अगला प्रश्न है, कणों के साइज यानी आकार के अनुसार कौन सा आरोही क्रम को निरूपित करता है? आरोही क्रम छोटे से बड़ा। पहला विकल्प है चट्टान, मृत्तिका, रेत, बजरी, गाद। दूसरा है मृत्तिका, गाद, रेत, बजरी, चट्टान। तीसरा है गाद, मृत्तिका, रेत, बालू, बजरी, चट्टान। और चौथा है चट्टान, बजरी, रेत, गाद, मृत्तिका। तो इसमें दूसरा विकल्प सही होगा, पहले मृत्तिका, फिर गाद, फिर रेत, फिर बजरी, फिर चट्टान। अगला प्रश्न है, मछली मत्स्य में क्लोम यानी गिल का कार्य होता है। पहला विकल्प है वायु से ऑक्सीजन ग्रहण करना, दूसरा है जल में उपस्थित पोषकों को अवशोषित करना, तीसरा है जल में उपस्थित विलेय घुलनशील ऑक्सीजन अवशोषित करना और चौथा है जल में अपशिष्टों को उत्सर्जित करना। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, जल में उपस्थित विलेय घुलनशील ऑक्सीजन अवशोषित करना। अगला प्रश्न है, यदि संयोजक तार नहीं है तो विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जा सकता है? पहला विकल्प है कागज की पट्टिका, दूसरा है रबड़ की पेटी, तीसरा है लकड़ी की छड़ और चौथा है ब्लेड। तो यदि संयोजक तार नहीं है तो विद्युत परिपथ को पूरा करने के लिए ब्लेड का उपयोग किया जा सकता है। चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, मंजुला समतल दर्पण में अपने प्रतिबिंब का प्रेक्षण कर रही है, उसकी दर्पण से दूरी पाँच मीटर है, वह दर्पण की ओर एक मीटर चलती है, वह दर्पण की ओर एक मीटर चलती है। अब उसकी और दर्पण में बने उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी है। पहला विकल्प है एक मीटर, दूसरा है चार मीटर, तीसरा है आठ मीटर और चौथा है दस मीटर। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, आठ मीटर, क्योंकि उसकी दर्पण से दूरी पाँच मीटर थी और वह एक मीटर दर्पण की तरफ चलती है तो कुल दूरी रह जाती है चार मीटर, और जब उसका प्रतिबिंब बनता है तो चार और चार आठ, यानी आठ मीटर इसका उत्तर होगा।
अगला प्रश्न है, गलत कथन पहचानिए। पहला लिखा है, बाल बेयरिंग का उपयोग मशीन के भागों के बीच के घर्षण में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। दूसरा है, पृथ्वी पर संपर्क में रखे दो पृष्ठों के बीच घर्षण कभी भी समाप्त नहीं किया जा सकता। तीसरा है, लोटनिक घर्षण सर्पी घर्षण से कम होता है। और चौथा है, किसी तरल में गति करते समय किसी पिंड पर घर्षण बल उसकी आकृति पर निर्भर है, निर्भर करता है। तो इसमें जो गलत है वह बताना है। तो पहला गलत है कि बाल बेयरिंग का उपयोग मशीन के भागों के बीच के घर्षण में वृद्धि करने के लिए किया जाता है, तो यही गलत है और एक गलत पूछा गया है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सही कथन पहचानिए। लिखा है, डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग उबलते द्रवों का ताप मापने के लिए किया जा सकता है। दूसरा है, कमरे का ताप मापने के थर्मामीटर का परिसर 30 डिग्री सेल्सियस से 100 डिग्री सेल्सियस होता है। तीसरा है, प्रयोगशाला थर्मामीटर का परिसर 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस होता है। और चौथा है, प्रयोगशाला थर्मामीटर का परिसर डॉक्टरी थर्मामीटर से अधिक होता है। तो इसमें जो सही है वह बताना है। चौथा सही है, प्रयोगशाला थर्मामीटर का परिसर डॉक्टरी थर्मामीटर से अधिक होता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से गलत कथन पहचानिए। पहला विकल्प है, पृथ्वी की अपने अक्ष पर गति आवर्ती गति है। दूसरा विकल्प है, प्रकाश की गति सरल रेखीय गति है। तीसरा विकल्प है, सितार के कर्षित तार की गति दोलन गति है। और चौथा है, सभी आवर्ती गतियां वर्तुल वृत्ताकार गतियां होती हैं। तो इसमें जो गलत है वह चौथा, सभी आवर्ती गतियां वर्तुल वृत्ताकार गतियां होती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन मिलानों के सही क्रम को निरूपित करता है? तो इसमें मिलान करना है, तो चलिए करते हैं मिलान। एसिटिक अम्ल सिरका, लैक्टिक अम्ल दही, ऑक्सैलिक अम्ल पालक और एस्कॉर्बिक अम्ल नींबू वंश फल। तो इस क्रम में ए का चौथा, बी का पहला, सी का दूसरा, डी का तीसरा, तीसरा विकल्प इसमें सही है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समुच्चय में केवल दूरी मापने के मात्रक हैं? पहला विकल्प है मीटर प्रकाश वर्ष प्रकाश वर्ष हर्ट्ज, दूसरा है बालिस्त वर्ष प्रकाश वर्ष, तीसरा है बालिस्त मीटर प्रकाश वर्ष और चौथा है मीटर हर्ट्ज और बालिस्त। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, बालिस्त मीटर प्रकाश वर्ष। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन पेट्रोलियम का उपोत्पाद नहीं है? पहला विकल्प है पैराफिन मोम, दूसरा विकल्प है कोक, तीसरा विकल्प है बिटुमेन और चौथा विकल्प है स्नेहक तेल। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, कोक। कोक पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है। पैराफिन मोम, बिटुमेन ये तीनों ही पेट्रोलियम के उपोत्पाद हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जीवों में से कौन प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बना सकता है? पहला विकल्प है शैवाल, दूसरा विकल्प है कवक, तीसरा विकल्प है राइजोबियम और चौथा विकल्प है वायरस। तो प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन शैवाल बना सकते हैं, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से लक्षण ध्रुवीय भालू को चरम शीत अवस्थाओं के अनुकूल बनाने में सहायता करते हैं? पहला विकल्प है सफ़ेद बाल, चपटे पैर, त्वचा के नीचे वसा की परत। दूसरा है सफ़ेद बाल, मुड़े हुए लंबे और पैने नाखून, त्वचा के नीचे वसा की परत। तीसरा है सफ़ेद बाल, चपटे पैर, बालों की परतें और चौथा है सूंघने की तीव्र शक्ति, चपटे पैर, बालों की परतें। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, सफ़ेद बाल जिन्हें फर कहते हैं, चपटे पैर और त्वचा के नीचे वसा की परत। अगला प्रश्न है, दूध में निम्नलिखित कौन से पोषक तत्व होते हैं? दूध में निम्नलिखित कौन से पोषक तत्व होते हैं? पहला विकल्प है प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन डी। दूसरा है protein, vitamin C, vitamin A. तीसरा है कार्बोहाइड्रेट, विटामिन सी, आयरन, लोहा और चौथा है प्रोटीन, आयरन, विटामिन डी। तो इस प्रश्न के लिए पहला विकल्प सही है, प्रोटीन, कैल्शियम, विटामिन डी। अगला प्रश्न है, पूतिरोधी रोगाणुरोधक के रूप में घावों पर लगाए जाने वाले बैंगनी रंग के विलयन में कौन सी अधातु होती है? पहला विकल्प है क्लोरीन, दूसरा विकल्प है आयोडीन, तीसरा विकल्प है ब्रोमीन और चौथा विकल्प है सल्फर। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, आयोडीन।
अगला प्रश्न है, वायु के संबंध में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही नहीं है? पहला विकल्प है वायु में भार होता है, दूसरा है मृदा में वायु उपस्थित नहीं होती, तीसरा है जल चक्र में वायु की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और चौथा है वायु स्थान घेरती है। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, मृदा में वायु उपस्थित नहीं होती। अगला प्रश्न है, कोशिका के विषय में कौन सा कथन सत्य है? पहला विकल्प है सभी कोशिकाओं की आकृति गोल होती है, दूसरा है किसी ऊतक की कोशिकाएं समान होती हैं, तीसरा है किसी भली भांति व्यवस्थित जीव में कोशिकाओं का आकार समान होता है और चौथा है सभी कोशिकाओं में केंद्रक होता है। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, किसी ऊतक की कोशिकाएं समान होती हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक ओजोन परत के अपक्षय के लिए उत्तरदायी है? पहला विकल्प है कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड, दूसरा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, तीसरा है अम्लीय वर्षा और चौथा है मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा समुच्चय संचारी रोगों को निरूपित करता है? पहला विकल्प है रक्त क्षीणता, स्कर्वी, अतिसार, हैजा। दूसरा है मियादी बुखार, मलेरिया, रक्त क्षीणता, स्वाइन फ्लू। तीसरा है मियादी बुखार, स्वाइन फ्लू, मलेरिया, पोलियो और चौथा है डायबिटीज, मलेरिया, रक्त क्षीणता और मियादी बुखार। तो इस प्रश्न में तीसरा विकल्प सही है, मियादी बुखार जिसे टाइफाइड कहते हैं, स्वाइन फ्लू, मलेरिया और पोलियो। अगला प्रश्न है, चींटी के दंश में निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल होता है? पहला विकल्प है एस्कॉर्बिक अम्ल, दूसरा है फार्मिक अम्ल, तीसरा है ऑक्जेलिक अम्ल और चौथा है एसिटिक अम्ल। तो चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल होता है, दूसरा विकल्प इसमें सही है। अब एस्कॉर्बिक अम्ल किसमें पाया जाता है? ये आंवला और खट्टे फलों में पाया जाता है। ऑक्जेलिक अम्ल किसमें पाया जाता है? टमाटर और पालक में पाया जाता है। एसिटिक अम्ल सिरका होता है और चींटी के डंक में फार्मिक अम्ल पाया जाता है। अगला प्रश्न है, संसार में पाए जाने वाले सबसे लंबे सर्प हैं। पहला विकल्प है वाइपर, दूसरा विकल्प है एनाकोंडा, तीसरा विकल्प है बोआ और चौथा विकल्प है जालीदार अजगर। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, जालीदार अजगर।
यह लगभग 33 फीट लंबा होता है। यही दुनिया के सबसे लंबे सर्प हैं। अगला प्रश्न है, विश्व भर में लोगों द्वारा योग किया जाता है क्योंकि? पहला विकल्प है यह एक आसान व्यायाम है, दूसरा विकल्प है यह लोगों को स्वस्थ रखता है, तीसरा विकल्प है यह भूख बढ़ाता है और चौथा विकल्प है यह खुशियां लाता है। तो विश्व भर में लोगों द्वारा योग किया जाता है क्योंकि यह लोगों को स्वस्थ रखता है, दूसरा विकल्प इसमें सही है। योग दिवस कब मनाया जाता है? तो 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, ये भी बात याद रखनी है। अगला प्रश्न है, चेचक के टीके का आविष्कार के द्वारा किया गया। पहला विकल्प है रोनाल्ड रॉस, दूसरा विकल्प है रॉबर्ट कोच, तीसरा विकल्प है एडवर्ड जेनर और चौथा विकल्प है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। तो चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया, तीसरा विकल्प इसमें सही है। अब रोनाल्ड रॉस, रॉबर्ट कोच और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के बारे में भी जान लीजिए। रोनाल्ड रॉस ने मच्छर के पेट में ताक झाँक की थी और इन्हें चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। एडवर्ड जेनर ने हैजा और तपेदिक के लिए जिम्मेदार बैक्टीरिया की खोज की थी और 1905 में फिजियोलॉजी के लिए नोबेल पुरस्कार इन्हें मिला था। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी और 1945 में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो इन सब के बारे में भी याद रखना है और चेचक के टीके का आविष्कार एडवर्ड जेनर ने किया था, ये भी याद रखना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसका उपयोग एक परिरक्षक के रूप में किया जाता है? पहला विकल्प है कॉपर सल्फेट, दूसरा विकल्प है सोडियम बेंजोएट, तीसरा विकल्प है अमोनियम सल्फेट और चौथा विकल्प है इनमें से कोई नहीं। तो परिरक्षक के रूप में सोडियम बेंजोएट का उपयोग किया जाता है, दूसरा विकल्प इसमें सही है। सोडियम क्लोराइड का भी उपयोग किया जाता है, इसमें ऑप्शन में सोडियम क्लोराइड नहीं है, सोडियम बेंजोएट इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, ईस्ट का उपयोग के उत्पादन में किया जाता है। पहला विकल्प है अल्कोहल, दूसरा विकल्प है दही, तीसरा विकल्प है चीनी और चौथा विकल्प है साधारण नमक। तो ईस्ट का उपयोग अल्कोहल के उत्पादन में किया जाता है, पहला विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, माइटोकॉन्ड्रिया, एटीपी, राइबोसोम, तो राइबोसोम का संबंध बताना है। पहला विकल्प है कार्बोहाइड्रेट, दूसरा विकल्प है वसा, तीसरा विकल्प है प्रोटीन और चौथा विकल्प है विटामिन। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, प्रोटीन।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु वायु में रखने पर जल उठती है? पहला विकल्प है सोडियम, दूसरा विकल्प है मैग्नीशियम, तीसरा विकल्प है जस्ता और चौथा विकल्प है एल्युमिनियम। तो वायु में रखने पर तो वायु में रखने पर सोडियम धातु जलने लगती है, पहला विकल्प इसमें सही है। तो इसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है, ये बात भी याद रखनी है। अगला प्रश्न है, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग के रूप में किया जाता है। पहला विकल्प है ऑक्सीकारक, दूसरा है अपचायी कारक, तीसरा है प्रति अम्ल और चौथा है किण्वन कारक। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है प्रति अम्ल के रूप में, तीसरा विकल्प इसमें सही है। इसे मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी कहते हैं, ये बात भी याद रखनी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी गैस पॉप की ध्वनि के साथ जलती है? पहला विकल्प है ऑक्सीजन, दूसरा विकल्प है हाइड्रोजन, तीसरा विकल्प है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और चौथा विकल्प है सल्फर डाइऑक्साइड। तो पॉप की ध्वनि के साथ हाइड्रोजन गैस जलती है, दूसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से असंपर्क बल के उदाहरण हैं? पहला विकल्प है गुरुत्वाकर्षण बल, दूसरा है पेशी बल, तीसरा है चुंबकीय बल और चौथा है एक और तीन दोनों। तो असंपर्क बल के उदाहरण गुरुत्वाकर्षण बल भी है और चुंबकीय बल भी है, यानी एक और तीन दोनों, चौथा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, मधुमेह रोग किस हार्मोन द्वारा नियंत्रित होता है? पहला विकल्प है थायरॉक्सिन, दूसरा विकल्प है एड्रेनालिन, तीसरा विकल्प है इंसुलिन और चौथा विकल्प है थाइमोसिन। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, इंसुलिन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है? पहला विकल्प है मिट्टी का तेल, दूसरा विकल्प है सीएनजी, तीसरा विकल्प है पैराफिन मोम और चौथा विकल्प है बिटुमेन। तो पेट्रोलियम का उत्पाद नहीं है, दूसरा विकल्प सही है सीएनजी।
रेड डेटा बुक का रिकॉर्ड कर रखती है। पहला विकल्प है संकटापन्न प्रजातियों, दूसरा है विलुप्त प्रजातियों, तीसरा है वनस्पति और चौथा है प्राणी जात यानी पशु वर्ग। तो इस प्रश्न में पहला विकल्प सही है, संकटापन्न प्रजातियों। अगला प्रश्न है, जूते के सोल असमतल क्यों रखे जाते हैं? पहला विकल्प है, पहला विकल्प है जूते को और मजबूती देने के लिए, दूसरा है जड़त्व घटाने के लिए, तीसरा है जड़त्व बढ़ाने के लिए और चौथा है जूते का जीवन बढ़ाने के लिए। तो जूते के सोल असमतल किए जाते हैं जड़त्व बढ़ाने के लिए, तीसरा विकल्प इसमें सही है। अगला प्रश्न है, सारका ने आसुत जल एक बोतल में लिया और पता लगाने की कोशिश की कि वह विद्युत का सुचालक है या नहीं, उसे क्या प्राप्त होने की संभावना है? पहला विकल्प है यह विद्युत का सुचालक है, दूसरा है यह विद्युत रोधी है, तीसरा है यह विद्युत का कमजोर चालक है और चौथा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इस प्रश्न के लिए तीसरा विकल्प सही है, यह विद्युत का कमजोर चालक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान की चक्रवात से सबसे अधिक प्रभावित होने की संभावना है? पहला विकल्प है पोरबंदर, दूसरा विकल्प है पुरी, तीसरा विकल्प है मुंबई और चौथा विकल्प है गोवा। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, पुरी। अगला प्रश्न है, पृथ्वी पर ऋतुएं बदलती हैं क्योंकि? पहला विकल्प है पृथ्वी का घूर्णन अक्ष इसकी कक्षा तल के लंबवत है, दूसरा है पृथ्वी का घूर्णन अक्ष इसकी कक्षा तल के सापेक्ष झुका हुआ है, तीसरा है पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी नियत नहीं है और चौथा है पृथ्वी का घूर्णन अक्ष इसकी कक्षा तल के समानांतर है। तो इस प्रश्न के लिए दूसरा विकल्प सही है, पृथ्वी का घूर्णन अक्ष इसकी कक्षा के तल के सापेक्ष झुका हुआ है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विषमांगी मिश्रण है? पहला विकल्प है गुब्बारे में भरी वायु, दूसरा है ब्रास, तीसरा है स्टेनलेस स्टील और चौथा है आयोडीन। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, आयोडीन युक्त नमक। समांगी और विषमांगी मिश्रण किसे कहते हैं? तो समांगी मिश्रण कहते हैं जब दो या दो से अधिक पदार्थों का मिश्रण जिसमें घटक कणों में समांगता होती है, अर्थात कणों का आकार समान होता है, और विषमांगी मिश्रण इसमें कणों का आकार समान नहीं होता। तो सरल भाषा में याद रखिए, विषमांगी मिश्रण इसमें कणों का आकार समान नहीं होता और समांगी मिश्रण में कणों का आकार समान होता है। अगला प्रश्न है, यदि आपसे किसी भली भांति प्रकाशित पेंटिंग के प्रतिबिंब को दीवार पर प्रक्षेपित करने के लिए कहा जाए तो आप इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित प्रकाशीय युक्तियों में से किसे चुनेंगे? पहला विकल्प है समतल दर्पण, दूसरा है उत्तल दर्पण, तीसरा है अवतल लेंस और चौथा है उत्तल लेंस। तो इस प्रश्न के लिए चौथा विकल्प सही है, उत्तल लेंस। तो ये विज्ञान के टॉप 50 प्रश्न थे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। यदि कोई प्रश्न में किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।